देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 270 में फिर से वही बात आ गई जो पिछले क्वेश्चन में मैंने अभी आपको डिटेल में समझाया था। कहता है माइनस का मैंडेलिक एसिड है, कोई कंपाउंड है जिसका माइनस है, मतलब एस कॉन्फ़िगरेशन वाला कंपाउंड है, उसका स्पेसिफिक रोटेशन बच्चों दिया हुआ है माइनस का 158 डिग्री। कोई एक पर्टिकुलर कंपाउंड है, एस कॉन्फ़िगरेशन वाला कंपाउंड है जिसका स्पेसिफिक रोटेशन दिया हुआ है बच्चों माइनस का 158 डिग्री। क्लियर है बच्चों? अब इसके हेल्प से हमें मिक्सचर का जो है ना एक सॉल्यूशन है, what what would be the specific rotation of solution. Solution मतलब मिक्सचर जिसमें 40% माइनस वाला है और 60% बच्चों ज़्यादा वाला है। तो ज़्यादा अमाउंट किसका है? प्लस वाले का है, तो ऑब्वियस सी बात है स्पेसिफिक रोटेशन इसका प्लस में आएगा। ओके, तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले परसेंटेज ई ई निकालिए। परसेंटेज ई निकालोगे तो बच्चों 60 डी माइनस एल अभी सिखाया था आपको, divided by D plus L और इंटू का 100। ऐसा करने पर बच्चों आपको 60 माइनस चालीस बीस, बीस बटे बीस आएगा, बीस परसेंट। और बीस परसेंट का मतलब यह हो गया कि बीस बटा सौ मतलब एक बटा पाँच आ जाएगा। क्लियर है बच्चों, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब ये जो परसेंटेज ई ई है इसका दूसरा फॉर्मूला होता है observe rotation divided by specific rotation alpha मान लीजिए, ठीक है ना। तो ये एक बटा पाँच बराबर, अब यहाँ पर बच्चों थीटा, ऑब्जर्व रोटेशन कितना दे रखा है बच्चों 158 दे रखा है, ये उधर चला जाएगा तो यहाँ से बच्चों क्या हो जाएगा बताइए, 158 डिवाइडेड बाय 5, ठीक है ना। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा थर्टी वन पैंतीस इकतीस एक सौ पचपन और तीन छः, थर्टी वन पॉइंट सिक्स आएगा बच्चों। तो देखिए थर्टी वन पॉइंट सिक्स कोई भी नहीं दे रखा है, लेकिन थर्टी टू डिग्री दे रखा है बच्चों, एक प्लस में भी दे रखा है, एक माइनस में भी दे रखा है। करेक्ट आंसर कौन सा वाला होगा? प्लस वाला होगा। क्यों होगा प्लस वाला? क्योंकि इस मिक्सचर में ज़्यादा अमाउंट किसका है बच्चों? डी का है, ठीक है ना, बोले तो प्लस वाले का है, तो इसलिए प्लस में स्पेसिफिक रोटेशन आएगा, ठीक है ना। दो क्वेश्चन एक ही जैसा हो गया अब तक, अब तो आपको समझ में आ गया होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि समझ में आया कि नहीं आपको। क्वेश्चन नंबर 271 में बच्चों what is the relation between the, ये दोनों कंपाउंड है, इसमें रिलेशन पूछा है बच्चों। अगर आप गौर से देखिए तो दोनों में कायरल सेंटर है, दोनों ऑप्टिकली एक्टिव भी हैं बच्चों, और दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज भी हैं। फिर से मैं आपको बताऊं, दोनों ऑप्टिकली एक्टिव हैं, दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज है। ऑप्टिकली एक्टिव कैसे बच्चों? पीओएस है नहीं, सीओएस फिशर में होता ही नहीं है, ट्रिक है, याद रखिए हमेशा, ठीक है ना। ऑप्टिकली एक्टिव ये भी है बच्चों, ऑप्टिकली एक्टिव ये भी है, और दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज हैं, इसलिए दोनों एक दूसरे के इनांशियोमर है।
इसके बाद बच्चों 272, 272 में बच्चों अगर आप गौर से देखोगे तो दोनों एक दूसरे के ऑप्टिकल आइसोमर है। ऑप्टिकल आइसोमर का क्या डेफिनेशन होता है बच्चों? ऑप्टिकल आइसोमर का डेफिनेशन होता है कि दो कंपाउंड एक दूसरे के ऑप्टिकल आइसोमर होंगे यदि दोनों का मोलेकुलर फार्मूला सेम हो, स्ट्रक्चर सेम हो और कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट हो। मोलेकुलर फार्मूला सेम है बच्चों, स्ट्रक्चर भी सेम है, दोनों का आईयूपीएसी नेम लिखोगे तो टू थ्री डाइक्लोरोब्यूटेन, इसका भी नाम आएगा, इसका भी नाम आएगा। अब बच्चों कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट है, कैसे पता लग रहा है? देखिए इस कायरल सेंटर पर क्लोरीन लेफ्ट में है जबकि इस कायरल सेंटर पर क्लोरीन राइट में चला गया। तो किसी भी कायरल सेंटर पर अगर लेफ्ट वाला ग्रुप राइट में और राइट वाला ग्रुप लेफ्ट में आ जाए ना, तो हम बोलते हैं कॉन्फ़िगरेशन बदल गया है। बोलते भी हैं और आप निकाल भी सकते हैं आर एस कॉन्फ़िगरेशन, आपको दोनों तरीका मालूम है। दोनों कंपाउंड एक दूसरे के ऑप्टिकल आइसोमर हैं। अब चेक कर लीजिए दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज हैं क्या बच्चों। देखिए इनांशियोमर नहीं होगा, ये पेयर इनांशियोमर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा पता है? क्योंकि ये जो लेफ्ट हैंड साइड वाला कंपाउंड है बच्चों, ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, क्योंकि इसमें देखिए पीओएस प्रेजेंट है, पीओएस प्रेजेंट है बच्चों। पीओएस जब प्रेजेंट होता है तो वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, और इनांशियोमर होने के लिए बच्चों दोनों का ऑप्टिकली एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो ख़त्म हो गया। स्ट्रक्चर दोनों का सेम है, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर तो हो ही नहीं सकता, यानी कि और कन्फॉर्मेशनल भी नहीं होगा, क्योंकि उसमें तो बच्चों सिग्मा बॉन्ड के अबाउट रोटेशन होता है। तो जो कंपाउंड बनते हैं बच्चों वो एक्लिप्स, एक्लिप्स बनाते हैं, स्टैगर्ड बनाते हैं रोटेशन करके, तो वो तो यहाँ पर होगा नहीं। कन्फॉर्मेशनल आइसोमर जब भी आपको दिए जाएंगे ना बच्चों, दो कंपाउंड एक दूसरे के कन्फॉर्मेशनल आइसोमर होंगे तो वो हमेशा या तो सॉहर्स में दिया रहेगा या फिर न्यूमैन में दिया रहेगा, ठीक है ना, ये एक पहचान होती है। खैर तो कुल मिलाकर बात यह है कि ये दोनों एक दूसरे के डाइस्टीरियोमर होंगे, ठीक है ना। अब क्यों होंगे ये समझिए। तो डाइस्टीरियोमर होने के लिए क्या होता है कंडीशन, दोनों कंपाउंड एक दूसरे के ऑप्टिकल आइसोमर होने चाहिए, जो कि है। साथ ही साथ बच्चों मिरर इमेज नहीं होने चाहिए, मिरर इमेज नहीं होने चाहिए। तो मिरर इमेज चेक कीजिए बच्चों, एच का मिरर इमेज एच आ रहा है, यहाँ पर एच का मिरर इमेज सी एल आ रहा है, जो कि मिरर इमेज नहीं है। तो दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है बच्चों, इसलिए दोनों एक दूसरे के डाइस्टीरियोमर है। 273, ये अच्छा सवाल है बच्चों। कहता है कि इस कंपाउंड के डाइस्टीरियोमर, डाइस्टीरियोमर मतलब ये जो कायरल सेंटर है बच्चों, कायरल सेंटर, इस कायरल सेंटर पर कॉन्फ़िगरेशन हमें बदलना है। जब हम इस कायरल सेंटर पर कॉन्फ़िगरेशन को बदलेंगे तो इसके ऑप्टिकल आइसोमर तैयार होते जाएंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हमें इस प्रकार से कॉन्फ़िगरेशन को बदलना है ताकि बनने वाला कंपाउंड जो है ना, इसका मिरर इमेज ना हो। तो देखिए बच्चों, आपको एक तरीका सिखाता हूँ।
तीन कायरल सेंटर है ना, तो दो को तो फिक्स रखो आप और एक को बदल दो आप। ये जो ओ एच राइट में है ना बच्चों, इस ओ एच को आप लेफ्ट में लगा दो और बाकी जो जैसे है वैसे रहने दो, बाकी जो जैसे है वैसे ही रहने दो आप। तो हमने क्या किया, केवल ऊपर वाले कायरल सेंटर को बदल दिया, बाकी को नहीं बदला। तो ऊपर वाला तो मिरर इमेज दिख रहा है लेकिन बाकी नहीं दिख रहा है, इसका मतलब ये इसका ऑप्टिकल आइसोमर भी हो गया और मिरर इमेज नहीं है। तो ये एक ऐसा कंपाउंड मिला जो कि इसका डायस्टीरियोमर है। देखिए बच्चों फिर से समझिए, डायस्टीरियोमर होने के लिए क्या जरूरी होता है, ऑप्टिकल आइसोमर होना चाहिए। ऑप्टिकल आइसोमर कैसे होंगे, स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम टू सेम रहना चाहिए, है ना, बस कायरल सेंटर पर जो ग्रुप है ना वो बदल जाना चाहिए, राइट वाला लेफ्ट हो जाना चाहिए। और चूंकि डायस्टीरियोमर बनाना है तो इसका मतलब मिरर इमेज भी नहीं होना चाहिए, मतलब तीनों के तीनों को एक साथ हम चेंज नहीं कर सकते। तो कैसे चेंज करोगे, तो देखिए <clears throat> बच्चों हमारे पास तीन कायरल सेंटर पर ग्रुप है, तीन कायरल सेंटर के ग्रुप को हमें चेंज करना है। कैसे कैसे चेंज कर सकते हैं, एक तरीका तो है कि एक एक कायरल सेंटर के ग्रुप को चेंज करूं तो तीन तरीके से चेंज कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि दो दो करके चेंज करूं, तो दो दो करके कैसे चेंज करोगे, अगर मैं इसको वन टू और थ्री बोल दूं तो एक बार मैं वन टू को चेंज करूंगा, एक बार वन थ्री को और एक बार टू थ्री को चेंज करूंगा, तो तीन तरीके से ऐसे भी चेंज हो सकता है। तो एक एक करके अगर चेंज करूं तो तीन तरीके से चेंज होकर के तीन ऑप्टिकल आइसोमर बन जाएंगे एक एक चेंज करने से। फिर दो दो चेंज करूं बच्चों तो फिर से तीन बन जाएंगे। और एक और तीसरा तरीका आ जाता है तीनों को चेंज कर दूं, तो तीनों को चेंज करोगे तो बच्चों ये इसका मिरर इमेज बन जाएगा, तो मिरर इमेज वाला डायस्टीरियोमर नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर इसके कितने ऑप्टिकल आइसोमर होंगे बच्चों, छः ऑप्टिकल आइसोमर होंगे जो कि इसके डायस्टीरियोमर होंगे। समझ में आया क्या, नहीं आया? देखिए बच्चों इसके हमें ऑप्टिकल आइसोमर बनाने। ऑप्टिकल आइसोमर कैसे बनेंगे, जब हम कायरल सेंटर पर लगे हुए ग्रुप को इंटरचेंज करेंगे, राइट वाले को लेफ्ट करेंगे, तो हमारे पास तीन कायरल सेंटर है। तो पहली संभावना कैसी होगी, एक एक करके इंटरचेंज करूं, है ना, एक बार ऊपर वाले को इंटरचेंज कर दो, बाकी दो को फिक्स रखो, बीच वाले को इंटरचेंज कर दो, फिर बाकी को फिक्स रखो, तीसरे को इंटरचेंज कर दो, फिक्स रखो। एक तो ये हो गया, तीन बन गए, तीन स्ट्रक्चर बना लोगे आप। फिर चौथा कैसे बनाओगे, वन टू को इंटरचेंज कर देना, जो ओ एच राइट में है वो लेफ्ट में लगा देना। फिर बच्चों टू थ्री को इंटरचेंज कर लेना, फिर बच्चों वन थ्री को इंटरचेंज कर लेना, फिर से तीन बन गए। तो एक बार मैंने एक एक को इंटरचेंज किया, एक बार मैंने दो दो को इंटरचेंज किया। अब तीसरी संभावना क्या है, तीनों को जैसे ही इंटरचेंज करोगे तो वो पूरी तरीके से इसका मिरर इमेज हो जाएगा, जो कि इसका इनांशियोमर हो जाएगा। जबकि हमसे पूछा है डायस्टीरियोमर, तो डायस्टीरियोमर बच्चों टोटल छः बनेंगे।
Question number 274, 274 में बच्चों मीजो कंपाउंड कहता है पहचानने के लिए पहला ही होगा। देखिए दो दो कायरल सेंटर भी है और पीओएस भी प्रेजेंट है, तो यही मीजो हो गया। इसमें देखिए लग रहा है कि पीओएस प्रेजेंट है लेकिन पीओएस है नहीं, ऊपर और नीचे वाला ग्रुप अलग है बच्चों, ठीक है ना। बाकी इसमें पीओएस सीओएस तो पीओएस नहीं है, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। 275, 275 में बच्चों कहता है how many stereo isomer, check कीजिए। देखिए यहाँ पर सी एच टू में बच्चों यहाँ बी आर लगा हुआ है, फिर यहाँ पर सी एच में सी एच थ्री लगा हुआ है बच्चों, फिर यहाँ पर सी एच टू और फिर सी एच थ्री। कितने कायरल सेंटर है बच्चों? एक ही कायरल सेंटर है। मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल है बच्चों, तो अनसिमेट्रिकल में आपको पता है two to the power N वाला फॉर्मूला चलता है, एन बराबर एक है यहाँ पर, तो two to the power one के हिसाब से दो आंसर हो जाएगा। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर 276, 276 में अगर आप गौर से देखोगे तो एक क्लोरीन यहाँ पर लगेगा बच्चों और एक क्लोरीन यहाँ पर लगेगा। मॉलिक्यूल है सिमेट्रिकल, मॉलिक्यूल है सिमेट्रिकल, स्ट्रक्चर मैं बना करके बता देता हूँ। सी एच सी एल है बच्चों, फिर यहाँ पर सी एच टू, फिर उसके बाद सी एच, फिर यहाँ पर सी एल लगा दीजिए, फिर सी एच थ्री। बच्चों यहाँ पर देखिए दो दो कायरल सेंटर है तो एन बराबर दो आ गया, मॉलिक्यूल हो गया सिमेट्रिकल वाला, एन बराबर दो मतलब इवन नंबर का फॉर्मूला आप, आपको अप्लाई करना पड़ेगा। Two to the power N minus one, N by two minus one वाला। इसमें जब आप रखोगे बच्चों तो two to the power two by two minus one, तो फाइनली थ्री आंसर आ जाएगा, तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा।